किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस समय पर ज़्यादातर क्षेत्रों की सोयाबीन साठ दिनों के आसपास की हो चुकी है। तो इस समय पर कुछ क्षेत्रों में तो बहुत शानदार फलियां बन रही हैं, लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं जिनमें अभी तक बिल्कुल भी फूल व फलियां नहीं आई हैं। मुझे अलग अलग क्षेत्रों से कई वीडियो और फोटो प्राप्त हुए हैं जिनमें सोयाबीन साठ दिनों के आसपास का हो चुका है। सोयाबीन की हाइट भी बहुत अच्छी हो गई है, लेकिन अभी तक उस सोयाबीन में बिल्कुल भी फूल और फलियां नहीं आई हैं। और कुछ क्षेत्रों में किसान खड़ी फसलों में रोटावेटर चला रहे हैं। किसान भाइयों, इस समस्या को अफलन के नाम से जाना जाता है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे कि सोयाबीन में अफलन के क्या कारण हो सकते हैं और अफलन का क्या समाधान है, क्या अब सोयाबीन में फूल और फलियां आ सकते हैं। तो इन सभी की पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटी के निशान को भी ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब सबसे पहले बात करते हैं कि सोयाबीन में अफलन के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। वैसे तो अफलन के कई कारण हो सकते हैं, पर इस साल अफलन का मुख्य कारण लगातार बारिश रही है। इस साल जब सोयाबीन छोटा था तब बारिश नहीं हुई थी, लेकिन जब सोयाबीन फ्लोरिंग स्टेज पर आने लगा तब लगातार बारिश होना शुरू हो गई और लगातार 10-12 दिनों तक बारिश हुई। इस साल सोयाबीन की हाइट बढ़ने के समय तो बारिश नहीं हुई, बाद में फ्लोरिंग के टाइम पर लगातार बारिश होने की वजह से सोयाबीन की हाइट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई और सोयाबीन में बिल्कुल भी फूल और फलियाँ नहीं बन पाई। तो हमें क्या करना चाहिए था कि सोयाबीन की जब हाइट ज़्यादा हो रही थी तब उसमें हाइट रोकने के लिए प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का स्प्रे करना था। बारिश का अलावा बात करें तो अगर पौधे ज़्यादा पास-पास होते हैं तब भी सोयाबीन की हाइट ज़्यादा बढ़ जाती है और अफलन की समस्या आ सकती है। इसलिए आप आगे से ध्यान रखें कि कभी भी सोयाबीन की बुआई ज़्यादा पास-पास ना करें। और कभी-कभार यह हो जाता है कि सोयाबीन में कम मात्रा में फूल निकलते हैं और कीटों को कंट्रोल नहीं करने की वजह से कीट सारे फूलों को खा जाते हैं, जिससे भी अफलन की समस्या आ जाती है। इसलिए सोयाबीन की समय-समय पर देखरेख करते रहे। अगर उसमें कीटों का प्रकोप है तो उसमें कीटनाशक का तुरंत स्प्रे करें। इसके अलावा हाइट बढ़ाने के लिए यूरिया का ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करने से भी अफलन की समस्या आ सकती है। लेकिन अब मेन बात आती है कि अफलन का क्या इलाज है, क्या अब फिर से सोयाबीन में फूल और फलियां आ सकते हैं। तो अब सोयाबीन साठ दिनों की हो चुकी है और पिचानवे साठ सोयाबीन में तीस दिनों के आसपास फूल आना शुरू हो जाते हैं। तो इस हिसाब से इस समय पर तीस दिन ज़्यादा हो गए हैं।
इस हिसाब से तो अब फूलों का समय निकल चुका है। तो अब, अब आप कुछ भी कर लो सोयाबीन में फूल नहीं आएंगे। हो सकता है दो पाँच फूल किसी किसी पौधे के ज़रूर आ जाए। तो किसान भाइयों, अगर आपके सोयाबीन में अफलन की समस्या आ रही है तो अब आप उस सोयाबीन में कोई भी खर्चा ना करें। तो यह हमने डिटेल से सोयाबीन में अफलन के बारे में बात की है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।